हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं एक नया टॉपिक पे और वो टॉपिक है टैक्स हेवन। टैक्स हेवन अभी चर्चा में थोड़ा बना हुआ है क्योंकि अभी साइप्रस में एक घटना हुआ है। हम लोग इसके बारे में आगे हम लोग डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि टैक्स हेवन है क्या। टैक्स हेवन मतलब एक ऐसा देश या एक ऐसा जगह जहाँ पर टैक्स को बहुत आसानी से चोरी किया जाता है। मतलब वहाँ पे टैक्स या तो बहुत कम लगता है या फिर टैक्स नहीं के बराबर लगता है। तो ऐसे में उस कंट्रीज को हम लोग टैक्स हेवन कंट्रीज के रूप में हम लोग जानते हैं। तो टैक्स हेवन उन देशों को कहा जाता है जहाँ पे अन्य देशों की तुलना में वहाँ पे बहुत कम टैक्स लगता है या बिल्कुल ही टैक्स नहीं लगता है। ऐसे देश वो होते हैं जो विदेशी नागरिकों को, विदेशी निवेशकों को या विदेशी उद्यमियों को ये सुविधा देते हैं ताकि वो इस देश में रहकर जो व्यवसाय या निवेश करेंगे या वहाँ पे किसी उद्यम का स्थापना करेंगे तो उस पर उनको टैक्स नहीं देना पड़ेगा और अगर देना भी पड़ता है तो बहुत कम देना पड़ेगा। तो ये बेसिक मीनिंग हो गया टैक्स हेवन का। इसको एग्जांपल के तौर पे समझ लेते हैं कि कोई कंपनी ए है, कोई कंट्री ए है, ये है कंट्री। यहाँ पे कई सारे इन्वेस्टर्स आए हैं जो यहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहते हैं। अब इन्वेस्टर्स यहाँ पे चाहते हैं कि हम ऐसे कंट्रीज में इन्वेस्ट करें जहाँ पे कि हमको यहाँ पे अगर हम मुनाफा कमाते हैं तो वहाँ पे हमको टैक्स कम देना पड़े या टैक्स नहीं देना पड़े। ये क्या करता है कि ये वो सुविधा प्रोवाइड करता है, बोलता है कि आप मेरे यहाँ आइए, आप यहाँ पे इन्वेस्ट कीजिए, मेरे यहाँ किसी भी क्षेत्र में किसी भी चीज़ में आप पैसा लगाइए, इंडस्ट्री हो या फिर किसी और फैक्ट्रीज हो या फिर किसी और प्रकार के आप विदेशी नागरिकों को प्रमोट किया जाता है कि आप यहाँ पे आप अपना विदेशी पैसा को यहाँ पे लगाइए। इसके बदले में है कि अगर उस पैसा से आपको जो मुनाफा होगा उस मुनाफा पे हम टैक्स नहीं लेंगे, लेकिन उस मुनाफा से क्या होगा कि इस देश का ए का जो है वहाँ पे डेवलपमेंट होगा, विकास होगा, क्योंकि बड़ी-बड़ी कंपनियाँ वहाँ पे आएंगे, स्थापित हो जाएंगी, तो स्वाभाविक है उनका एक अपना मार्केट और परचेजिंग पावर सब बढ़ेगा। तो ये चाहता है। तो इस तरह से यहाँ पे टैक्स हेवन के रूप में बनाता है कि इस सब जो कंट्रीज है उन लोग को वहाँ पे टैक्स नहीं लगे। इसका कुछ निगेटिव इस तरह से होता है कि जो सारी कंपनीज हैं, ये सारे कंपनीज अपने जो इलीगल पैसेज होते हैं, जो ब्लैक मनीज होती है, वो इस कंट्री में इन्वेस्ट कर देते हैं। और इस कंट्री ये क्या करता है, उस इंफॉर्मेशन को किसी और जगह वो नहीं देता है, नहीं देता है तो ये सारे जो कंट्रीज का जो ब्लैक मनी है वो एक कंट्री में आ जाता है और यहाँ से उस मुनाफा के रूप में यहाँ से वापस उस कंट्री में आता है जो आता है व्हाइट मनी के रूप में। तो अब इसी को राउंड ट्रिपिंग कहा गया कि मतलब कहते ना कि यहाँ पे आप कीचड़ वाला जो है चीज यानी जो ब्लैक मनी यहाँ पे डाले और यहाँ से व्हाइट मनी लेकर आ गए, और व्हाइट मनी में यानी प्रॉपर टैक्सेशन के साथ ही हमारे पास आया तो हमारे पास ये व्हाइट मनी हो गया। तो ये बेसिक जो है टैक्स हेवन वाले कंट्रीज का इस तरह का कारनामा होता है।
ये सारे कंट्रीज जो है ये ट्रांसपेरेंसी नहीं रखते हैं। अब यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी का मतलब हो गया कि कोई भी कंट्री अगर मान लीजिए ए बी सी डी अगर इसे इन्वेस्ट किया है ए कंट्री में, तो ए कंट्री का काम है कि उस इंफॉर्मेशन को वो किसी अन्य देश या किसी अन्य संस्था को नहीं देकर वो उस इंफॉर्मेशन को वहीं पर वो रखता है, यानी वित्तीय जानकारी को साझा नहीं करता है, किसी प्रकार की वित्तीय जानकारी को नहीं साझा करता। तो इस वजह से वो पारदर्शिता मेंटेन नहीं रहता है। तो कोई भी चाहता है कि ऐसे देश में हम लोग अपना पैसा जमा करें जहाँ पे उस पैसे पे कोई टैक्स नहीं लगता है, कोई पूछता भी नहीं है कि वो पैसा कहाँ से आया, क्यों आया, बस उसके पास पैसा है, वो पैसा को सुरक्षित करके रख लिया। इसके बदले में उसको वहाँ पे है कि चलो भाई उस पैसे को वो इन्वेस्ट करेगा उस कंट्रीज में, तो उस कंट्री में डेवलपमेंट होगा, विकास होगा। तो इस वजह से ये जो है कुछ सवाल जवाब नहीं पूछेगा कि पैसा कहाँ से आया, क्यों आया। तो ये चीज़ें हैं जो टैक्स हेवन कंट्रीज करती हैं। इसमें मुख्य रूप से अभी साइप्रस चर्चा में है, साइप्रस, पनामा और मॉरिशस। इंडिया में देखिएगा सबसे ज़्यादा जो इन्वेस्टमेंट या फिर पैसा जो आता है जो राउंड ट्रिपिंग के द्वारा, वो सबसे ज़्यादा मॉरिशस से ही आता है, क्योंकि मॉरिशस में बहुत सारे इंडियन लोग बसे हुए भी हैं और ये भी एक टैक्स हेवन के रूप में कंट्रीज है। तो टैक्स को चोरी करने के लिए बहुत सारे जो देश हैं, माने खासकर भारत के जो बहुत सारे जो व्यापारी हैं या इन्वेस्टर्स हैं, वहाँ पे इन्वेस्ट करते हैं और अपने ब्लैक मनी को व्हाइट मनी में कन्वर्ट कर देते हैं। अब इसके कुछ निगेटिव इम्पैक्ट हैं, स्वाभाविक है निगेटिव इम्पैक्ट तो हम लोग बात कर ही रहे हैं। निगेटिव इम्पैक्ट में हम लोग कह सकते हैं कि ब्लैक मनी का बढ़ावा मिलेगा। दूसरा है टैक्स चोरी करने का बढ़ावा मिलेगा। और तीसरा जो है हम लोग कह सकते हैं कि जिस देश का मान लीजिए इंडिया से ही अगर पैसा बाहर में ब्लैक मनी के रूप में बाहर जा रहा है और वहाँ पर इन्वेस्ट हो रहा है, तो कह सकते हैं कि इंडिया में हमारा फाइनेंशियल इनस्टेबिलिटी हो सकता है। इनस्टेबिलिटी मतलब अस्थिरता का पोजीशन हो सकता है। इसके अलावा कुछ सेल कंपनीज का भी इसमें बढ़ावा मिल जाता है। सेल कंपनीज हम लोग वैसे कंपनीज को कहते हैं, सेल कंपनीज को हम लोग समझ लेते हैं कि वैसे कंपनीज को कहते हैं कि जो मान लीजिए इंडिया का कोई व्यक्ति है, वो मॉरिशस में कुछ कंपनी स्थापना करता है, उस कंपनी का नाम रखते हैं हम लोग टी रखते टी रखते हैं, उस कंपनी का नाम टी है। अब ये जो है इसमें इन्वेस्ट किया है, लेकिन ये कोई कंपनी जो है ये सिर्फ एक बनावटी कंपनी है, इसको ना तो कुछ रजिस्ट्रेशन है और ना ही इसके बारे में कुछ डॉक्यूमेंटेशन है, लेकिन इसके द्वारा बताया गया जो इंडिया के इन्वेस्टर के द्वारा कि हमने टी कंपनी में इन्वेस्ट किया है। तो इस तरह का इन्वेस्टमेंट है और फिर टी कंपनी से मुनाफा होकर वापस इंडिया में आएगा। तो इस तरह का एक कहा जाए तो फेक कंपनी के रूप में सेल कंपनीज को बनाया जाता है। तो ऐसे में क्या है, सेल कंपनीज को काफ़ी ज़्यादा बढ़ावा मिलेगा, जो कि ये भारतीय अर्थव्यवस्था या किसी देश की अर्थव्यवस्था पे काफ़ी ज़्यादा नकारात्मक प्रभाव डालता है।
फिफ्थ में हम लोग कह सकते हैं कि ऐसे में money laundering, यानी जो पैसे होंगे स्वाभाविक है गलत तरीके से जो पैसे आएंगे उनको गलत ढंग से उसका इस्तेमाल भी किया जाएगा, तो money laundering होगा, राउंड ट्रिपिंग होगा। राउंड ट्रिपिंग का मतलब हो गया कि हम ब्लैक मनी किसी देश में इन्वेस्ट किए और वहाँ से उसको व्हाइट मनी के रूप में हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा हमारे पास, हमारे देश में इसको लेकर आर्थिक अपराध हो सकता है और इसको बढ़ावा मिल सकता है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि निगेटिव इम्पैक्ट है टैक्स हेवन वाले कंट्रीज की वजह से। जो जैसे मान लीजिए इंडिया अपने पैसे को कुछ अगर इंडिया के व्यापारी लोग अगर मॉरिशस या साइप्रस या फिर पनामा इन सब कंट्रीज में अगर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो उसका इम्पैक्ट भारत पे भी पड़ता है, स्वाभाविक है भारत का पैसा बाहर जाता है। तो इस तरह से ये सारे इसके निगेटिव इम्पैक्ट हो गए। कुछ इसके पॉजिटिव इम्पैक्ट भी हैं, कुछ इसके जैसे पॉजिटिव इम्पैक्ट भी है। तो पॉजिटिव इम्पैक्ट हम लोग कुछ देखें तो पॉजिटिव इम्पैक्ट ये है कि टैक्स के कारण जो वैश्विक स्तर पर जो टैक्स कंपटीशन बढ़ता है। टैक्स कंपटीशन बढ़ने का मतलब क्या हो गया? आ, टैक्स कंपटीशन, टैक्स कंपटीशन में क्या होगा कि अब कई सारे देश जो हैं वो चाहेंगे कि अपना जो टैक्सेशन है वो कम करे ताकि हमारे यहाँ ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आ सके। तो इस तरह से कह सकते हैं कि टैक्स कंपटीशन भी बढ़ता है। इसमें विशेषकर कहा जाता है विकसित देश या फिर जो विकासशील देश हैं उन लोग को ज़्यादा फायदा होता है क्योंकि उनके पास पैसे होते नहीं हैं और उनको इन्वेस्टमेंट चाहिए। तो वैसे में वो चाहते हैं कि हमारे यहाँ पैसा आए जिससे कि हमारे यहाँ इन्वेस्टमेंट होगा। इन्वेस्टमेंट होगा तो स्वाभाविक इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ेगा, बहुत लोगों को रोजगार मिलेगा। हमारे यहाँ पैसे का, विदेशी पैसे का जैसे ही आगमन होगा तो बहुत सारी ऐसी एक्टिविटीज होंगे जिससे कि उस देश को डेवलपमेंट में सहयोग मिलेगा। तो ये मुख्य रूप से इसका फायदा होगा। और इसी लोभ लालच में जो कंट्रीज हैं वो अपना टैक्स हेवन बनाए रखते हैं ताकि बाहर से जो पैसे हैं उनको अपने कुछ कहना नहीं पड़े, बाहर के ही लोग उनके यहाँ इन्वेस्ट करें और उसी इन्वेस्टमेंट के पैसे से वो आगे अपना काम कर सके। टैक्स हेवन देश विभिन्न देश की घरेलू अर्थव्यवस्था के साथ साथ वैश्विक अर्थव्यवस्था के लिए भी एक बड़ा समस्या है। इसलिए इनके कारण कोई देश अपने टैक्स में कमी कर भी लेता है तब भी उसका कोई बहुत बड़ा इम्पैक्ट देखने को नहीं मिलता है। अब है कि टैक्स को अगर चोरी होता है तो इसको चोरी करने के लिए भी स्वाभाविक है, कुछ न कुछ तो प्रयास किया गया है। तो इसको ग्लोबल एफर्ट जो किया गया है, हम लोग उसकी बात करें तो ग्लोबल एफर्ट में टैक्स चोरी करने के लिए एक बनाया गया है C R S, common common reporting standard. अब ये एक ऐसा विकसित किया गया है जिसमें कि सूचना का आदान प्रदान करने की बात किया गया कि हमें पता होना चाहिए कि हमारे देश से कितना इन्वेस्टमेंट जो है दूसरे कंपनीज में गया है, जो टैक्स हेवन वाला कंपनीज है उसमें कितना गया है। तो एक ऐसा अंतर्राष्ट्रीय प्रयास किया गया है कि जो जैसे मान लीजिए इंडिया से गया है, इंडिया से गया है मॉरिशस, तो इंडिया के टैक्स ऑफिसर्स को पता होना चाहिए कि हमारे यहाँ से जो पैसा है वो कितना गया है मॉरिशस में, कितना इन्वेस्ट हुआ है, चाहे जिस प्रकार से इन्वेस्ट हुआ है। ठीक है, मॉरिशस इन्फॉर्मेशन नहीं देता है, लेकिन किसी न किसी माध्यम से हमको अंतर्राष्ट्रीय पटल पे, अंतर्राष्ट्रीय एफर्ट के द्वारा इसको पता किया जाए कि आखिर कितना पैसा गया हमारे यहाँ से और वो पैसा कितना रिटर्न होकर आ रहा है। तो इससे क्या हो जाएगा कि बहुत हद तक इसको एफर्ट, एक ग्लोबल एफर्ट इसको किया जा रहा है, बहुत हद तक इसको टैक्स हेवन कंट्रीज को रोका जाएगा ताकि टैक्सेशन को चोरी कम किया सके, चोरी नहीं किया सकता। उसके अलावा है OECD, इसके द्वारा भी ग्लोबल स्तर पे काफी विका-, काफी इसको कोशिश किया जा रहा है ताकि टैक्स इवेशन जो, जो टैक्स का जो बचाते हैं उसको रोका जाए। और उसके लिए है इसका मुख्य उद्देश्य है जो कि कंपनियां जो हैं वो अपने लाभ को देश से बाहर ले जाने और देश की सरकार के राजस्व से वंचित करने के लिए जो इन्वेस्टमेंट करते हैं उस पर इसको रोक लगाया जाएगा। उसके अलावा है डी टी ए ए, इसको कहते हैं double taxation avoidance agreement. D for double, T for taxation, A for avoidable, avoidance और हो गया अग्रीमेंट। मतलब देशों के बीच में ऐसा सम, मतलब अग्रीमेंट किया जाए, ऐसा आ, मतलब सहमति बनाया जाए जिसमें कि टैक्स हेवन को या फिर जो डबल टैक्सेशन है उसको रोका जा सके। तो दोहरे कराधान को लेकर यानी डबल टैक्सेशन को लेकर कई सारी कंट्रीज के बीच में अग्रीमेंट भी है। भारत भी बहुत सारी कंट्रीज के साथ में ऐसा अग्रीमेंट किया है। तो इस तरह से कह सकते हैं कि हम लोग का जो टैक्स हेवन एक ऐसा प्रक्रिया है जिसमें कि जो बाहर से इन्वेस्टर्स आते हैं उनको वहाँ पे टैक्स या तो कम देना पड़ता है या नहीं के बराबर देना पड़ता है। यही मुख्य मुद्दा है। उसी पे हम लोग बात किए तो हम लोग ग्लोबल एफर्ट के रूप में एक है कि सूचना का आदान प्रदान करने के लिए सीआरएस बनाने की बात किया गया, कॉमन रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड, ठीक है। उसके अलावा ओईसीडी बनाया गया जो कि टैक्स इवेजन, जो टैक्स टैक्स जो चोरी करते हैं उनके लिए है, तो उसके लिए है। और फिर तीसरा है डीटीए यानी डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस अग्रीमेंट। तो दोहरी कराधान से जो बचने का जो प्रक्रिया है, जो सहमति होता है, उसमें कुछ संशोधन करके हम लोग इस टैक्स हेवन की प्रक्रिया को रोक सकते हैं। तो हम लोग अगर वे फॉरवर्ड में बात करें तो वे फॉरवर्ड में हम लोग यही कर सकते हैं कि वैश्विक स्तर पर सभी देशों को आपस में मिलकर, सभी देशों को आपसी सहयोग से जो राउंड ट्रिपिंग हो, money laundering हो या टैक्स इवेजन हो, इस सबको रोका जा सकता है। इसके लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सभी देशों को आपसी सहयोग करने की आवश्यकता है। इससे क्या है कि टैक्स के प्रति अपनी जिम्मेदारी को, उनका जो कंपनीज का जो कमाया हुआ टैक्स उस देश के लिए ही इन्वेस्टमेंट होता है, उस देश के लिए ही डेवलपमेंट के लिए काम किया जाता है। तो ऐसे चोरी करने का जो, जो हमारा आर्थिक जो गतिविधियां होती है चोरी करने वाली, उसको रोका जा सके। तो thank you. आप एन एस के पी जो वेबसाइट है, N S K P Bihar.
डॉट कॉम आप इस वेबसाइट पर जाएंगे तो ये आपका वीडियो मिल जाएगा, उसके साथ साथ इस पर आपका पीडीएफ भी मिल जाएगा जो टैक्स इवेजन या टैक्स हेवन के बारे में उसमें बताया गया है। तो आप सभी को बस एक नॉर्मल इस वेबसाइट पर जाना है, इसका आप ऐप भी है, लेकिन अभी आप नॉर्मल वेबसाइट पर जाएंगे तो वहाँ पर इसको आप देखेंगे, नॉर्मल इसको है रजिस्ट्रेशन करेंगे। हालांकि ये आपको बिना रजिस्ट्रेशन के भी देख सकते हैं। तो रजिस्ट्रेशन करने के बाद में आप इस वीडियो को देखेंगे जो जीएस का करंट अफेयर्स में है, तो यहाँ पे टैक्स, टैक्स हेवन से संबंधित होगा, इसका पीडीएफ भी आपको वहाँ पे मिल जाएगा। तो थैंक यू।